हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर चैनल हमने एक थ्री ट्रेक टॉप लिया है और उसे अपने मीटर सो पर 45 डिग्री में हम काटने जा रहे हैं तो चलिए काट कर देखते हैं क्या प्रॉब्लम आती है जब भी हमें ट्रेक जौइंट करने होते हैं तो हमें उन्हें 45-45 डिग्री में काटना पढ़ता है 145 डिग्री में काटने पर इस तरह से आप देख पा रहे होंगे बलेड जो है ट्रेक को कोई भी handle ले सकते हैं जिसे हमने एक इंची का यह वाला handle लिया है इसको track के आगे की तरफ लगाकर अब हम track को काट सकते हैं तो चलिए काट कर देखते हैं अगर आपका 100-200 थोड़ा बढ़ा होगा तो track इस तरह से असानी से cut जाएगा देखेने अगर आपके मीटर सो का साइज थोड़ा छोटा है जैसे हमारा जो ये कटिंग मेशिन है इसका साइज थोड़ा छोटा है तो ये ट्रेक पूरी तरह से कट नहीं पा रहा है तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए ये देख पा रहे होंगे आप डिगरी जो है बराबर है और लिए बराबर नहीं कटेगी तो जोइन्ट और जोइमन जो है वह बराबर मिल नहीं पाएंगे तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए ये हमारा 3 1933 टॉप है अब हम इसकी ठीकनेश का माप करेंगे कि इस भी तरह का ट्रेक हो थ्री ट्रेक फोर ट्रेक या फिर डॉमाल के ट्रेक हो उनको 45 डिगरी में काट करी हमें जॉइंट करना होता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम उसकी थिकनेस का माप करेंगे यह जो हमारा ट्रेक है इसका माप आ रहा है एक इंची दो सूथ तो हमें आगे की तरफ इस सैड में एक इंची दो सूथ पर ही मार्किंग करनी है इस तरह से मार्किंग करते वक्त आप ध्यान रखें मार्किंग जो वो प्रोपर एक इंची दो सूथ की ही होनी चाहिए यानि आपके जो ट्रेक का साइज है उसी साइज पर हमें मार्किंग करनी है अब हम इसको राइट एंगल से प्रोपर मार्क कर लेते हैं इस तरह से और मार्क करने के बाद मार्किंग को एक बार फिर चेक कर लेते हैं एक इंची दो सुथ आ गई है या नहीं जी हाँ एक इंची दो सुथ बराबर आ गई है अब हमें अपने मीटर सो को 0 डिगरी पर रखना है और वर्टिकल से होरिजन्टल 45 डिगरी करना है अगर आप मीटर सो चलाना जानते होंगे तो ये 45 डिगरी हमें इस तरह से करना है इसको और इसको 0 डिगरी पर रखना है ब्लेड का अंदर वाला हिसा मार्किंग को टच करना चाहिए और साथ में ये ध्यान रखें कि ट्रेक जो है वो ब्लेड के साथ आगे की तरफ ना किसक जाए उसको अच्छी तरह दबा कर रखें इस तरह कटिंग करने पर हम 3 ट्रेक 4 ट्रेक को आसानी से 45 डिगरी पर काट सकते हैं उमीद करते हैं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई क्यूस्चन हो या क्योरी हो तो आप हमें कॉमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं साथ ही इस वीडियो को आप लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें थैंक्यू वेरी मच्च